Hello students, hello everyone, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सभी का टीचर्स अड्डा के यूट्यूब चैनल पर। और आज हम करने वाले हैं हमारा कॉमर्स का session previous year paper of November 2017। जी हाँ, 2018 का, जून 2018 का हमने कल किया था कंप्लीट पेपर, और जो बाकी का हमारा जो जून हम सीरीज़ वाइज लेके चल रहे हैं, हमने आज तक क्या है 2018 का और ये सब जो पेपर है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वो हम कर चुके हैं। और आज मैं आपको करवाने वाली हूँ नवंबर 2017 का जो हमारा प्रीवियस ईयर पेपर हुआ था वो पेपर, उसके हम एमसीक्यूज़ करने वाले हैं। तो गाइज फटाफट आइए। राधे राधे जी, राधे राधे, उमा भारती राधे राधे, कैसे हो आप सब? फटाफट आइए, आज करते हैं आज का हम अपना सेशन स्टार्ट। जैसे कि स्टूडेंट्स आप सबको मैं पहले एक बात बता देती हूँ कि टीचर्स अड्डा 31 जुलाई सैटरडे को सुबह 10 बजे आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कुछ ना कुछ नया लेके आने वाला है, जिसमें तो आप लोग से ये रिक्वेस्ट है कि आप इस चीज़ को एक, एक बिगेस्ट गिव अवे जो एक अपॉर्चुनिटी है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो टीचर्स बनना चाहते हैं, जो हमारे जितने भी टीचर्स अड्डा के जितने भी स्टूडेंट्स हैं हमारे, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए हम टीचर्स अड्डा क्या है आपके लिए कोई एक बिगेस्ट गिव अवे लेके आ रहा है। तो आप सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट है कि उस दिन आप सभी सुबह 10 बजे हमारे साथ हमारे चैनल टीचर्स अड्डा पर जुड़ जाइएगा और इस मैसेज को, इस बिगेस्ट गिव अवे को जितना ज़्यादा हो सके जो आपका सोशल मीडिया है उस पर शेयर करो, ताकि हर स्टूडेंट को पता चल सके कि टीचर्स अड्डा सभी स्टूडेंट्स के लिए क्या लेके आने वाला है। और वो जो भी लेके आने वाला है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत ही अमेजिंग होने वाला है, क्योंकि वो उसमें क्या है सिर्फ और सिर्फ आप ही का बेनिफिट है, उससे हमें कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला, सिर्फ और सिर्फ किसको बेनिफिट मिलेगा, आपके लिए है वो सिर्फ। क्योंकि आज तक, आज तक के इतिहास में टीचर्स अड्डा आज तक ऐसा बिगेस्ट गिव अवे नहीं लेकर आया जो आप लोगों के लिए 31 जुलाई को आने वाला। तो इस अपॉर्चुनिटी को गवाइएगा मत, बल्कि क्या है आप टीचर्स अड्डा को ten o'clock morning YouTube channel पर लाइव रहेगा, हमारे साथ जुड़िएगा और अपने जितने ज़्यादा हो सके इसको शेयर कीजिए। आपके जितने भी फ्रेंड सर्कल है, जिन भी सोशल मीडिया के थ्रू आप जुड़े हुए हो, सभी के साथ इनको शेयर करो, ताकि हर एक स्टूडेंट, हर एक पार्टिसिपेंट, वहाँ हर एक स्टूडेंट के लिए और हर पार्टिसिपेंट के लिए कुछ ना कुछ आपको ज़रूर मिलेगा, आप कुछ ना कुछ लेकर ही जाएंगे, कुछ ना कुछ आप लेकर ही जाएंगे। तो जुड़ना ना भूलिएगा टीचर्स अड्डा के यूट्यूब चैनल पर सैटरडे 31 जुलाई सुबह 10 बजे। तो गाइस फटाफट आइए, करते हैं हम आज अपना। और गाइस एक और इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन क्या कि अगर कोई स्टूडेंट पेपर 1 क्या है टीचर्स अड्डा paper 1 UGC NET paper 1 के लिए भी क्या कर रहा है, अपना बैच स्टार्ट कर रहा है, जो कि 9 अगस्त से स्टार्ट होने वाला है। तो अगर कोई भी स्टूडेंट जो UGC NET paper 1 की तैयारी कर रहा है और वो तैयारी करना चाहता है और वो हमारे इस बैच को एनरोल करना चाहता है, तो वो इस बैच से जुड़िए, हमारे साथ जुड़िए। मैं आपको एक कोड बताती हूँ, Y three three seven, इस कोड को अगर आप यूज़ करते हो तो आपको वो बाय करने पर 77% की ह्यूज डिस्काउंट मिलेगी। 77% कम नहीं है। और आपको उस पेपर वन के बैच से कुछ ना कुछ क्वालिटी ही मिलेगी, आप कुछ ना कुछ सीख के जाओगे, आपको कुछ, क्योंकि हम आपको एजुकेटर बनाने में बिलीव करते हैं कि आज जो हम आपको पढ़ाए वो पढ़ के, वो सीख के अपना एग्ज़ाम क्रैक करके कल आप भी एजुकेटर बने। हम एजुकेटर बनाने में बिलीव करते हैं। तो गाइज प्लीज़ जो भी स्टूडेंट्स UGC NET paper one की तैयारी कर रहे हैं या पेपर टू की भी, क्योंकि पेपर टू कॉमर्स के लिए भी हमारा जल्दी, बहुत जल्दी बैच आने वाला है। तो फर्स्ट पेपर का जो बैच है हमारा नाइन्थ अगस्त से स्टार्ट हो रहा है और इस बैच को आप परचेज़ कीजिए। परचेज़ करने के लिए जो कोड है वाई थ्री थ्री सेवन, ये मेरा कोड है। इस कोड को आप, अगर आप इस कोड को यूज़ करते हुए परचेज़ करोगे तो आपको 77% की क्या मिलेगी, डिस्काउंट मिलेगी। बहुत ही बड़ी, इतनी बड़ी डिस्काउंट में आपको बहुत ही अमेजिंग सेशंस मिलने वाले हैं। आपको लाइव क्लासेस मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेगी, सारा का सारा कंटेंट आपको मिलेगा। और, और इसकी सबसे मेन जो इसकी वैलिडिटी है पूरे ट्वेल्व मंथ्स की वैलिडिटी, एक साल, जी हाँ पूरा एक साल आपको कंप्लीट हर एक चीज़ मिलेगी। और डेफिनेटली अगर आप इस प्लान को परचेज़ करते हो तो डेफिनेटली मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपका जो UGC NET का जो एग्जाम है वो डेफिनेटली क्वालिफाई कर लोगे। तो गाइज हमारे साथ जुड़े रहिए टीचर्स अड्डा के प्लेटफॉर्म पर। और आज का हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं जो कि है हमारा कॉमर्स के प्रीवियस ईयर पेपर। कॉमर्स के प्रीवियस ईयर पेपर गाइज मैंने आप सबको पहले बताया था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करने का सबसे मेन बेनिफिट क्या है। एक तो आपको अपना लेवल पता चलेगा कि आपको कितना तैयारी करनी है, आप कहाँ पर स्टैंड कर रहे हो, कितनी तैयारी आपको करनी है। सेकंड ये भी पता चलेगा कि कौन से यूनिट से कैसे कैसे किस किस टाइप के आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कि कौन से यूनिट से जो क्वेश्चंस का लेवल है, UGC NET के क्वेश्चंस का जो लेवल है वो कितना लेवल कैसा है, डिफिकल्टी है, मॉडरेट है, सिंपल है, किस तरह से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा दो मैंने मेन बेनिफिट आपको मिलते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करने से। और साथ ही साथ आपको क्या है, लेवल पता चल जाएगा, अपनी स्ट्रेटेजी पता चल जाएगी, और जैसे ही आपको अपना लेवल पता चलेगा तो आप उसी के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हो, अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। तो गाइज फटाफट आइए करते हैं हम अपना आज का सेशन स्टार्ट।
तो गाइज आज का हमारा सेशन में फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, from the following statement assertion and reasoning indicate the correct code. Correct code आपको बताना है। दो स्टेटमेंट आपके पास गिवन है, एक असर्शन के रूप में और एक रीजन के रूप में। तो आपको ये बताना है कि असर्शन और रीजन आपके ठीक है या गलत है, क्या है, क्या उसको एक्सप्लेन कर रहा है या नहीं कर रहा। तो आइए स्टूडेंट्स फटाफट जुड़ते हैं हमारे साथ और करते हैं हम क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है हमारा, industrial liberalisation became an imperative condition. क्या कह रहा है? इंडस्ट्रियल लिबरलाइजेशन, ठीक है, इंडस्ट्रीज का जो लिबरलाइजेशन की जो रूल्स और रेगुलेशंस है उनको क्या करना, लिबरलाइज करना, बहुत ही सिंपल बनाना, क्या है, एक इम्पेरेटिव कंडीशन है किसकी, for the growth of forces of competition leading to high efficiency and productivity in Indian industries. Indian industries में इंडियन इंडस्ट्रियल लिबरलाइजेशन क्या है, इंपेरेटिव कंडीशन है किसकी, ग्रोथ के लिए, किसकी ग्रोथ के लिए, फोर्सेज ऑफ कॉम्पिटिशन, ये आपके असर्शन में कहा गया है। रीजन में क्या है कि industrial development and curbing of poverty is only possible through government intervention. की जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है और जो पावर्टी है उसको सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट की इंटरवेंशन के थ्रू ही हम क्या कर सकते हैं, दूर किया जा सकता है। तो आपकी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो तो बिल्कुल सही है, ठीक है, लेकिन जो सेकंड स्टेटमेंट है कि सिर्फ पावर्टी को और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को सिर्फ हम गवर्नमेंट की इंटरवेंशन के थ्रू ही कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी गलत है और ये इसको एक्सप्लेन भी नहीं करे क्योंकि इसमें अलग बात कही गई है और इसमें अलग बात की गई। इसमें क्या कहा गया है कि गवर्नमेंट इंटरवेंशन से ही हम इंडस्ट्रियल को डेवलप कर सकते हैं और पॉवर्टी को दूर कर सकते हैं, लेकिन इंडस्ट्रियल गवर्नमेंट के इंटरवेंशन के साथ साथ जो प्राइवेट सेक्टर के लोग हैं उनका भी हमें क्या है, नीड रहेगी। तो सेकंड स्टेटमेंट हो गई आपकी गलत, फर्स्ट स्टेटमेंट ठीक, ना ही ये इसको एक्सप्लेन कर रही है। तो आंसर हो गया आपका second option. Second option is your correct answer. Second option is your correct answer. जी हाँ, बिल्कुल हिंदी में भी है, ये है हिंदी स्टूडेंट्स के लिए कि औद्योगिक उदारीकरण प्रतिस्पर्धा शक्तियों के विकास के लिए आवश्यक शर्त बन गया, जिसके परिणामस्वरूप भारतीय उद्योगों में दक्षता और उत्पादकता में वृद्धि हुई। रीजन क्या कहा गया है, औद्योगिक विकास और निर्धनता को नियंत्रण में रखना केवल सरकारी हस्तक्षेप से ही संभव है, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो option second is your correct answer, option second is your correct answer. बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर आया मोहित सिंगला और उमा भारती का, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें भी हमें क्या है, तीन स्टेटमेंट दी गई और हमसे पूछा गया कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है। क्या पूछा गया, are not correct, which of the following statements are not correct. Statement first है आपकी, sustainable development means an attempt to achieve the balance between economic growth and conservation of protection of environment. क्या है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट किसे कहते हैं, एक अटेम्प्ट है क्या अचीव करने का, balance between economic growth and protection of environment, कि एनवायरनमेंट को भी प्रोटेक्ट करे और इकोनॉमिक ग्रोथ भी करे, ये हमारा क्या कहलाता है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कहलाता है। ठीक है, ये हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट बोल रही है। सेकंड स्टेटमेंट में हमसे कहा गया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट मींस, ये तो बिल्कुल सही है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट वो होता है हमारा जिसमें हम क्या करें, इकोनॉमिक ग्रोथ और हमारी जो एनवायरनमेंट है उन दोनों के को में क्या करके लेके चले बैलेंस, यानी कि हम इकोनॉमिकली ग्रो भी करते रहें और साथ ही साथ जो हमारा एनवायरनमेंट है वो भी हमारा सही रहे, एनवायरनमेंट को कोई गलत इफेक्ट ना जाए इकोनॉमिक ग्रोथ करने की वजह से, क्योंकि क्या हम ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ अगर लगाएंगे तो उससे हमें पेड़ों को काटना पड़ेगा, स्पेस चाहिएगा। तो इस, इस वजह से इसमें कहा गया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब क्या है, एक ऐसा अटेम्प्ट जो क्या करे, बैलेंस रखे कि इसमें इकोनॉमिक ग्रोथ में और आपके प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट में। तो ये स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं। सेकंड स्टेटमेंट में कहा गया है sustainable development means meeting the needs of industries without compromising the needs of import export balancing. कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मीनिंग क्या है, नीड्स जो इंडस्ट्रीज की नीड्स है उनको मीट आउट करना without compromising the needs of import और एक्सपोर्ट बैलेंसिंग। जी नहीं, ये आपका बिल्कुल गलत है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का ये मीनिंग नहीं होता है। आगे है sustainable development means creation of sufficient surplus budget through stock of capital assets including land. ये भी आपका क्या सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मीनिंग नहीं है। हिंदी स्टूडेंट्स के लिए कथन वन में कहा गया संवहनीय विकास का अर्थ आर्थिक वृद्धि और पर्यावरण का संरक्षण रक्षा के बीच संतुलन बनाने का प्रयत्न है। बिल्कुल सही है ये बात। उसके बाद दिया गया है कथन सेकंड में संवहनीय विकास का अर्थ आयात निर्यात संतुलित करने की आवश्यकताओं में समझौता किए बिना उद्योगों की आवश्यकता को पूरा करना है। जी नहीं, सिर्फ और सिर्फ उद्योगों की आवश्यकता को पूरा नहीं करना है, बल्कि हमें आयात निर्यात को भी क्या रखना है, संतुलन में रखना है। उसके बाद कहा गया कि संवहनीय विकास का अर्थ भूमि सहित पूंजी परिसंपत्ति के स्टॉक के माध्यम से पर्याप्त अधिशेष बजट का सृजन करना है। ये भी आपका नहीं है। ठीक है, तो गाइस अब देखो आपका फर्स्ट ऑप्शन ठीक है, सेकंड और थर्ड जो आपकी स्टेटमेंट है वो क्या है आपकी गलत है। तो इन्होंने हमसे क्या पूछा है कि जो सही नहीं है, सही नहीं है, जो सही नहीं है वो आपका कहा गया है सेकंड और थर्ड। तो second option is your correct answer, second option is your second answer. बिल्कुल मोहित सिंगला का बिल्कुल सही आंसर है सेकंड और थर्ड। क्या समझ नहीं आया अंकित तिवारी, बताओ क्या समझ नहीं आया? थैंक यू जी, थैंक यू। तो answer two is your correct answer. Third op-, third question है हमारा, आफरीन का बिल्कुल सही आंसर आया, उमा भारती का बिल्कुल सही आंसर आया, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमें क्या करना है, मैच करना है लिस्ट वन को लिस्ट टू के, लिस्ट टू के साथ। इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, इकोनॉमिक एनवायरनमेंट इनमें से आपका किसके साथ मैच करता है बताओ students. Economic environment, economic environment में होता है आपका ट्रेड और transport facilities, ethical issue, economic stratification of population और जुडिशरी पावर। हिंदी स्टूडेंट्स के लिए बताओ स्टूडेंट्स क्या आंसर रहेगा इसका, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताओगे, क्या आंसर रहेगा? आर्थिक पर्यावरण, आर्थिक पर्यावरण, आर्थिक पर्यावरण में क्या आएगा? मोहित सिंगला का आंसर आ रहा है वन, उमा भारती भी कह रही हैं वन, बिल्कुल सही। आर्थिक पर्यावरण का मतलब होता है व्यापार और परिवहन नीतियां। राजनीतिक और सरकारी पर्यावरण में आएगा आपका राजनीतिक और सरकारी न्यायिक शक्तियां, बी का आएगा फोर्थ। सामाजिक और सांस्कृतिक पर्यावरण, आचार संबंधी मुद्दे और जनसं जनसांख्यिकी पर्यावरण, जनसंख्या का आर्थिक स्तरीकरण, डी का आएगा थर्ड। तो option first is your correct answer, option first is your correct answer. Yes yes, all policy including economic, economy में हमारी सारी पॉलिसीज को इंक्लूड किया जाता है, तो option one is your correct answer. Next question है आपका, for which of the one of the basic reason the structural adjustment programme was undertaken in India in 1991। कि 1991 में जो हमारा ये स्ट्रक्चरल सैप इंक्लूड किए गए थे, स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम, इसका बेसिक रीज़न क्या था कि जो सैप हमारे इंक्लूड किए गए थे, लाए थे हम 1991 में, जो सैप इंट्रोड्यूस किए थे, उसको लाने का जो मेन रीज़न है वो क्या था, क्यों सैप स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम को इंट्रोड्यूस किया गया था, उसका मेन रीज़न क्या था? Curbing competition among private sector, establishing predominant role of public sector, establishing a free market economy और regional balancing through planning and licensing. Hindi students के लिए, निम्नलिखित में कौन से एक मौलिक कारणों से वर्ष 1991 में भारत में संरचनात्मक समायोजन कार्यक्रम शुरू किया गया? निजी क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा को कम करने के लिए, सार्वजनिक क्षेत्र की प्रमुख भूमिका स्थापित करने के लिए, या मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था की स्थापना के लिए और नियोजन और लाइसेंसिंग के द्वारा क्षेत्रीय संतुलन स्थापित करने के लिए। बताओ स्टूडेंट्स क्या आंसर रहेगा कि जो 1991 में संरचनात्मक समायोजन कार्यक्रम शुरू किए गए थे वो किस वजह से शुरू किए गए थे? संरचनात्मक समायोजन कार्यक्रम।
ये हमारे शुरू किए गए थे मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था की स्थापना के लिए, फ्री मार्केट इकोनॉमी के लिए। किसके लिए? फ्री मार्केट इकोनॉमी को एस्टाब्लिश करने के लिए हमारे जो स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम है वो इंट्रोड्यूस किए गए थे 1991 में। Third option is your correct answer. Mohit Singla का बिल्कुल सही आंसर आया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा match the list one with the list two. List one को लिस्ट टू के साथ मैच करना है। Micro external environment, micro external environment, micro external environment कौन सा एनवायरनमेंट होता है? सूरज गुप्ता बिल्कुल सही आंसर आया है, उमा भारती का भी बिल्कुल सही आंसर आया है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स, बहुत बढ़िया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा micro external environment. Micro external environment क्या होता है? एक्सटर्नल एनवायरनमेंट वो एनवायरनमेंट जिसके ऊपर हमारे बिजनेस का कोई कंट्रोल नहीं होता। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट क्या होता है? जिसके ऊपर हमारे बिजनेस का कोई कंट्रोल नहीं होता। ये हमारे दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका माइक्रो, एक होता है आपका मैक्रो। माइक्रो तो वो होता है जिस पर आप एक लेवल तक, एक लिमिट तक क्या है कंट्रोल कर सकते हो। माइक्रो का मतलब जो हमारे कंट्रोल में तो है, लेकिन हम उसके ऊपर थोड़ा सा अगर हम एफर्ट्स करें तो हम उसको थोड़ा सा क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। और मैक्रो वो होता है, मैक्रो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, जिसके ऊपर हम बिल्कुल भी कंट्रोल कर ही नहीं सकते, जो बिल्कुल टोटली आउट ऑफ कंट्रोल है हमारे से, वो होता है हमारा मैक्रो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। तो माइक्रो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आपके आएंगे इनपुट सप्लायर्स, सप्लायर्स, सप्लायर्स वैसे तो सप्लायर्स के ऊपर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता, लेकिन अगर हम एफर्ट्स करें, उनके साथ थोड़ा प्रेम से, प्यार से उनके साथ बिहेव करें, उनको टाइम पे पेमेंट करते रहे, उनसे जो ऑर्डर है वो टाइम पे लेते रहे जितना वो चाहते हैं, तो हम उनके ऊपर क्या है थोड़ा सा क्या कर सकते हैं, उनको कंट्रोल कर सकते हैं। तो माइक्रो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आएगा आपका इनपुट सप्लायर, ठीक है। उसके बाद macro external environment, macro external environment, macro में आएगा इकोनॉमिक और पॉलिटिकल फैक्टर। जो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल फैक्टर है उनके ऊपर आपका बिल्कुल भी, पॉलिटिकल फैक्टर क्या है, गवर्नमेंट चेंज होगी उसके ऊपर आप कोई कंट्रोल नहीं कर सकते, गवर्नमेंट ने कोई नया लॉ लेके आ गया आप उसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं कर सकते, वो आपके बिजनेस को डेफिनेटली अफेक्ट करेगा। तो ये हो गए आपके इकोनॉमिक और कोई भी इकोनॉमिक पॉलिसी आ गई, ठीक है, वो हो गए आपके मैक्रो। उस तो ए में आएगा आपका थर्ड, बी में आएगा फर्स्ट, तो फर्स्ट ऑप्शन हो गया आपका। सी में आएगा आपका fourth, non price competition. Non price competition का मतलब होता है कि वहाँ पर आप जो जो भी इंट्रोड्यूस कर रहे हो वो बिल्कुल फ्रीली कर रहे हो, मतलब आप प्राइस को लेके कोई कंपटीशन नहीं कर रहे हो, बल्कि कि, किसी भी तरह के कोई प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कोई प्रोडक्ट है उस, उस उसको आप क्या कर देते हो, स्पॉन्सर कर देते हो। कोई प्रोडक्ट है उसके साथ कोई प्रोडक्ट फ्री में दे देते हो, वो होता है नॉन प्राइस, यानी कि आपने अपना जो प्रोडक्ट है उसका जो प्राइस है उसमें कोई चेंज नहीं करते। उस प्राइस में अगर आपने उसका प्राइस है, जैसे अब आप कोई भी प्रोडक्ट ले लो, जैसे आप टाटा टी का एग्जाम्पल लो, टाटा टी में आपका जो प्राइस रखा है वो आप मान लो आपने हंड्रेड रुपीज़ रखा हुआ है, तो आप जो उसका प्राइस है वो प्राइस आपका उतना ही रहेगा। आप कंपटीशन करने के लिए क्या कर सकते हो कि आप टाटा टी के साथ आपने कोई कप है उसको फ्री दे दिया, कोई मग है उसको फ्री दे दिया, कोई स्पून है उसको फ्री दे दिया, मतलब आप प्राइस को बिना छेड़े क्या करते हो, अपने कॉम्पिटिटर के साथ कंपटीशन लड़ते हो, लेकिन आप प्राइस में कोई भी चेंज नहीं करोगे, बल्कि उसके साथ कुछ भी किसी भी तरीके से सिर्फ प्राइस को नहीं छेड़ना, प्राइस को बिना छेड़े आप अपने कॉम्पिटिटर के साथ जब कंपटीशन करते हो तो वो होते हैं आपके नॉन प्राइस कंपटीशन। जैसे कि sponsoring of events like sports, कोई किसी भी इवेंट को क्या कर दिया आपने, स्पॉन्सर कर दिया, ठीक है। अब जैसे जो इंडियन इंडिया की जो हमारी यूनिफॉर्म है उस यूनिफॉर्म के ऊपर क्या है, अलग अलग जो कंपनीज है अपना क्या करते हैं, जैसे बायजूस है या कोई भी कंपनी है वो हमारी चेंज होती रहती है, तो वो क्या करते हैं, स्पॉन्सर ही करते हैं, जहाँ पर उनको आ, उनका जो कंपटीशन है वो नॉन प्राइस होता है। डिज़ायर कंपटीशन में आपका आएगा competition among diverse product targeting disposal income of the customer, तो option first is your correct answer. सभी स्टूडेंट्स का बिल्कुल सही आंसर आया है। सूरज गुप्ता, उमा भारती, आफरीन, मोहित सिंगला, सभी स्टूडेंट्स का बिल्कुल सही आंसर आया है। वेल डन गाइज। ये आपका हिंदी में वैसे इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट है हमारा, इसमें क्या है, दो हमें असर्शन और रीजनिंग दी गई है। असर्शन में आपको कहा गया है debt equity ratio indicates the long term solvency of a company. Debt equity ratio का मतलब क्या होता है, डेट इक्विटी रेशियो क्या इंडिकेट करती है, long term solvency of a company. बिल्कुल सही है ये बात कि जो डेट इक्विटी रेशियो है वो हमारी क्या करती है, लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी को, क्योंकि डेट और इक्विटी मैंने आपको पहले ही बताया था कैपिटल स्ट्रक्चर की जो हमारे हमने थ्योरीज की थी कि कोई भी फॉर्म है, कोई भी बिजनेस है, उसके पास जो सोर्सेज है मेनली दो ही सोर्स होते हैं, डेट और इक्विटी। डेट का मतलब होता है थर्ड पार्टी से, डेट का मतलब होता है थर्ड पार्टी से हम बोरो करते हैं, और इक्विटी का मतलब हम खुद के फंड्स लगाते हैं। तो जो हमारी डेट और इक्विटी रेशियो है वो हमारी आइडियल रेशियो कितनी मानी जाती है, टू रेशियो वन, यानी कि हमारा इक्विटी हमारे डेट से कितनी होनी चाहिए, डबल होनी चाहिए। यानी कि वो कि डेट इक्विटी रेशियो का मतलब है कि हम अपनी हम अपनी जो लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी अपने इक्विटी में से अपनी डेट की पेमेंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते, टाइमली पेमेंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते, वो हमें इससे पता चलती है। क्योंकि जो डेट और इक्विटी है उसको हम लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करते हैं, कि हमारी शॉर्ट टर्म के लिए नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म के लिए। डेट है उसको हम सालों साल यूज़ करते हैं, इक्विटी को तो जो कंपनीज हैं वो क्या करती है, अपने लाइफ टाइम तक फंड्स को यूज़ करती है, लाइफ टाइम तक, कि जब तक कंपनी चलती रहेगी इक्विटी शेयर्स को कंपनी, इक्विटी कैपिटल को कंपनी यूज करती रहेगी। तो लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी को ये शो करती है, बिल्कुल सही है ये।
उसके बाद रीजन क्या दिया गया है, it measures the ability of the company to pay off its long term liability. ये भी बिल्कुल सही है, ये भी आपकी क्या है, रीजन भी सही है और असर्शन भी ठीक है, और रीजन इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, क्योंकि डेट इक्विटी में फर्स्ट उसमें आपका क्या कहा कि डेट इक्विटी जो रेशियो है लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी को कंपनी को इंडिकेट करता है, और इसका लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी का मतलब क्या होता है, ability of the company to pay off its long term liability. बिल्कुल सही, इसको एक्सप्लेन भी कर रही है। तो फर्स्ट ऑप्शन हो गया आपका correct answer, both are correct and R is the correct reason for A. बिल्कुल सही आंसर आया है, बिल्कुल सही। हिंदी स्टूडेंट्स के लिए ऋण क्षमता अनुपात किसी कंपनी की दीर्घकालिक ऋण शोधन क्षमता को इंगित करता है, बिल्कुल सही है। यह किसी कंपनी की दीर्घकालिक देयता का भुगतान करने की क्षमता को मापता है, बिल्कुल सही। सिक्स्थ का ए, सूरज गुप्ता बिल्कुल सही आंसर, मोहित सिंगला का आंसर, अफरीन का भी आंसर बिल्कुल सही आंसर आ रहा है सभी स्टूडेंट्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, goodwill of a firm of X and Y is valued at rupees thirty thousand. जो एक फर्म है उसकी जो गुडविल है उसकी कितनी है, तीस हजार रुपये गुडविल है। बुक्स में जो गुडविल हमारी शो हो रही है वो शो हो रही है बारह हजार रुपये की। जेड एक पार्टनर आया है वन बाय फोर्थ शेयर के लिए, तो हमसे ये पूछा गया what amount he is suppose to bring for goodwill, कि जो जेड आया है उसको गुडविल के कितने पैसे लेकर आने चाहिए। तो गाइज इसको हम सॉल्व करते हैं। देखो फर्म की गुडविल कितनी दे रखी है हमें, थर्टी थाउजेंड। फर्म की गुडविल कितनी दे रखी है, थर्टी थाउजेंड, ठीक है, थर्टी थाउजेंड। अब इसमें वो कितने जेड कितने शेयर के लिए आ रहा है, वन बाय फोर के लिए। पूरी फर्म की गुडविल कितनी दे रखी है, तीस हजार रुपये, ठीक है। अब उसमें से जो जेड आ रहा है वो कितने शेयर के लिए आ रहा है, वन बाय फोर के लिए। तो जेड का शेयर कितना बना, सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज। तो third option is your correct answer, third option is your correct answer. बिल्कुल ही बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया कि गुडविल एक फर्म की कितनी है, तीस हजार रुपये है, बुक्स में कितनी शो हो रही है, बारह हजार। इसका हमें कुछ नहीं करना, इसका हमें कुछ नहीं करना, जो हमारी बुक्स में शो हो रही है ये तो आपकी ओल्ड रेशो में और ओल्ड पार्टनर में डिवाइड हो जाएगी। ओल्ड रेशो में ओल्ड पार्टनर में क्या हो जाएगी, इसकी एंट्री हो जाएगी। Goodwill to A to B बारह हजार जो भी उनकी रेशो होगी उसमें। तो इसका आंसर रहेगा आपका सेवेंटी फाइव हंड्रेड, क्योंकि इसमें क्या गुडविल आपकी फर्म की कितनी दी गई है, टोटल तीस हजार। जेड कितने शेयर के लिए आ रहा है, वन बाय फोर्थ के लिए। तो ये पूछा है कि वो he is suppose to bring goodwill, की गुडविल का उसको कितना शेयर बनता है। टोटल गुडविल हो गई तीस हजार, आया कितने के लिए, वन बाय फोर के लिए, तो टोटल उसका शेयर कितना बन गया, सेवेंटी फाइव हंड्रेड। जो ये हमारी बुक्स में शो हो रही है इसका हमें कुछ नहीं करना, क्योंकि ये तो हमारी सिर्फ क्या है, ओल्ड रेशो में ओल्ड पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट होगी। तो आंसर होगा सेवेंटी फाइव हंड्रेड, बिल्कुल सही।
सूरज गुप्ता, उमा भारती, आफरीन, मोहित सिंगला, सभी का बिल्कुल सही आंसर आया। उसके बाद है नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन में आपको कहा गया A limited issue prospectus inviting applications for 2000 share. एक कंपनी थी, उसने क्या किया, एक प्रोस्पेक्टस इशू करके 2000 शेयरों के लिए एप्लीकेशन मांगी। एप्लीकेशन वर रिसीव्ड फॉर 3000, 2000 शेयर के लिए करी, लेकिन जो एप्लीकेशन है वो कितनी आई, 3000 शेयर के लिए। तो कंपनी ने क्या किया, pro rata allotment was made on the applications of 2400 share. यानी प्रो राटा का मतलब क्या है कि कंपनी ने 2000 शेयर इशू किए, तो जितने कंपनी ने इशू किया कंपनी सिर्फ उतने ही अलॉट कर सकते हैं, लेकिन उसके पास जो एप्लीकेशन आई है वो कितने के लिए आई है, 3000 के लिए। तो कंपनी ने क्या करना पड़ेगा, प्रो राटा, यानी कि जिन्होंने 2400 शेयर मांगे थे उसको कंपनी ने कितने दिए हैं, 2000 शेयर। 600 वालों को कंपनी ने कुछ भी, कोई भी शेयर अलॉट नहीं किया है। तो एक पर्सन था ए जिसको 40 शेयर अलॉट किए गए, क्या किए गए, 40 शेयर उसको अलॉट किए गए। How many share he must have applied for, कि उसने कितने शेयर के लिए अप्लाई किया था, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो गाइस हमें इसमें क्या करना है कि अगर जो हमारे इसमें क्या है, हमें क्या दे रखा है, अलॉटेड शेयर हमें दे रखे और हमसे पूछा क्या गया कि उसके अप्लाइड कितने हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं कि अगर उस पर्सन ने 2400 शेयर के लिए अप्लाई किया था तो उसको अलॉट कितने हुए, 2000। उसने अगर 2400 शेयर के लिए अप्लाई किया था तो उसको अलॉट कितने हुए, 2000। अगर एक करता तो 2000 बटे 2400, और अगर उसने क्या किए हैं, उसको 40 शेयर अलॉट हुए हैं तो उसने अप्लाई कितने के लिए किया होगा। देखो इसको क्या है कि अगर आपने 2000 शेयर के लिए अप्लाई किया है तो आपको अलॉट कितने हुए, 2400 बटे 2000 इंटू में उसने क्या किया, उसको अलॉट कितने शेयर हुए हैं, 40 शेयर। तो 40 शेयर के लिए क्या होगा, इंटू में 40, कि अगर आप 2000 शेयर क्या कहो आपके अलॉटेड हैं तो आपके अप्लाइड कितने हैं, 2400 शेयर। 2000 शेयर अगर आपके क्या हैं अलॉटेड हैं तो आपके अप्लाइड कितने हैं, 2400। एक है तो 2400 बटे 2000, और अगर 40 शेयर आपके अलॉटेड हैं तो अप्लाइड कितने होंगे। बस इसको सिंपली सॉल्व करो, 20 दूनी 40 और 24 दूनी 48, 48 share is your correct answer. 48 share आपके क्या होंगे, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगर नहीं समझ में आया तो मैं आपको एक बार और समझा देती हूँ, क्योंकि बहुत ही खिचड़ी सी पक गई है यहाँ।
देखो क्या हुआ इस क्वेश्चन में, आपसे क्या पूछा गया है। वैसे तो सभी स्टूडेंट्स के बिल्कुल सही आंसर आ गए हैं कि अगर आपके क्या है 2000 शेयर आपके क्या है अलॉटेड हैं, ठीक है, तो आपने कितने अप्लाई किए थे, आपके अप्लाई कितने थे, 2400 शेयर। अगर आपके एक शेयर अलॉटेड हैं तो आपके अप्लाई कितने होंगे, 2400 बटे 2000। और अगर आपके क्या है 40 शेयर अलॉटेड हैं तो आपके अप्लाइड कितने होंगे। बस सिंपल सा ये फॉर्मूला लगाना है आपको, और यहाँ पर आ गए आपके 48 share is the correct answer, 48 share. क्या लिख रहे हो आफरीन मैम, शेयर वाले और भी व्यूज लेकर आएगा, क्या लिख रहे हो, प्लीज थोड़ा क्लियर लिखो। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which one of the following receipt is of revenue nature, कि इनमें से आपकी कौन सी रिसिप्ट क्या है रेवेन्यू नेचर के, निम्नलिखित में से कौन सी आयगत प्रकृति की है। आयगत प्रकृति, रेवेन्यू नेचर। रेवेन्यू नेचर का मतलब क्या होता है कि जो हमारी विद इन वन ईयर, जो शॉर्ट टर्म के लिए होती है, जो हमारी क्या है शॉर्ट टर्म के लिए होती है, उसे हम कहते हैं रेवेन्यू नेचर की। Revenue nature, amount realise from sale of investment, जो इन्वेस्टमेंट है वो हमारी लॉन्ग टर्म के लिए होता है और उसको अगर हम क्या करें, सेल करें, तो वहाँ से हमें जो अमाउंट रियलाइज होगी वो हमारी रेवेन्यू नेचर की नहीं है, ये हमारी लॉन्ग टर्म के लिए होती है। ठीक रहे मैम, सवाल शेयर कैपिटल के क्वेश्चन लेकर आएगा बोल रहे हैं, शेयर कैपिटल के क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा स्टूडेंट्स क्या कह रहे हो आप, आपस में ही बोल रहे हो या मुझसे पूछ रहे हो, मुझे ये क्लैरिफाई नहीं हो रहा है। तो देखते हैं इसमें नेक्स्ट है हमारा dividend received on investment. Investment के ऊपर आपको जो डिविडेंड मिलता है वो आपका क्या है, रेवेन्यू नेचर का है, बिल्कुल सही, शॉर्ट टर्म होता है क्योंकि हमें एक साल के अंदर ही जो रेवेन्यू है वो हमें हर साल मिलता है, ईयरली मिलता है। इन्वेस्टमेंट हमारी लॉन्ग टर्म होती है। Amount borrowed from a bank, bank से अगर आप अमाउंट बोरो करते हो तो वो लोन हो गया, वो आपका लॉन्ग टर्म के लिए होता है। Compensation received from municipal corporation for the acquisition of land, land आ गया तो ये भी आपका क्या है, कैपिटल नेचर का है। तो option second is your correct answer, option second is your correct answer. बिल्कुल सौरभ मिश्रा थर्ड, थर्ड कैसे हो गया, बैंक से अगर आप लोन लोगे, बोरो करोगे तो वो आपका क्या है, लॉन्ग टर्म का है, शॉर्ट टर्म नहीं है। तो dividend received on investment, investments के ऊपर आपको जो डिविडेंड मिलता है वो आपका क्या रहेगा, शॉर्ट टर्म का है, वो रेवेन्यू नेचर का है, आपका कैपिटल नेचर का नहीं है। तो निवेश पर प्राप्त लाभांश इज योर करेक्ट आंसर। टेंथ का थर्ड, उमा भारती जी नहीं, थर्ड नहीं होगा। अगर आप बैंक से बोरो करते हो तो वो आपका लॉन्ग टर्म है, वो आपका कैपिटल नेचर का माना जाता है। ठीक है जी, ठीक है, अ, शेयर से रिलेटेड और भी क्वेश्चंस करा देंगे, बिल्कुल कराएंगे। शेयर के रिगार्डिंग हम, हम पूरा चैप्टर फोर फीचर से रिलेटेड सारी हर एक, हर एक टाइप के आपसे क्वेश्चंस कराए जाएंगे डेफिनेटली। ये तो हम क्या है जो हमारे प्री-, अभी तो हम क्या कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर जो आपके एग्जाम में, UGC NET के एग्जाम में ऑलरेडी आए हुए हैं, अभी तो हम सिर्फ उन्हीं को लेके चल रहे हैं। एक बार ये हो जाए उसके बाद हम आपको टॉपिक वाइज, हर एक टॉपिक वाइज जहाँ जहाँ से क्वेश्चंस आते हैं उन टॉपिक वाइज आपसे आपको पहले कंसेप्ट क्लियर करवाई जाएगी। कंसेप्ट क्लियर के बाद आपको प्रैक्टिस के लिए मॉक टेस्ट और एमसीक्यूज के थ्रू आपको पढ़ाया जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड आपको गिवन है। Business decision makers deal with the complex, जो बिजनेस डिसीजन होते हैं हमारे मेकर्स हैं वो हमारे क्या है, business decision makers deal with the complex rather chaotic business conditions the real world and have to find the way to their destination, that is achieving the goal that they set for themselves, right. उसके बाद सेकंड स्टेटमेंट में आपका कहा गया है कि even without application of economic logic and tools of analysis business decisions are always rational and real and are not counter productive. क्या कहा गया है कि व्यवसाय संबंधी निर्णयकर्ता वास्तविक जगत की जटिल अपितु अस्त व्यस्त व्यवसाय दशाओं से निपटते हैं तथा अपने गंतव्य के लिए रास्ता निकालते हैं, अर्थात उन्हें उन्होंने जो लक्ष्य स्वयं के लिए नियत किया है उसे प्राप्त करते हैं। ये आपसे कथन वन में कहा गया है। कथन टू में आपसे कहा गया है विश्लेषण के आर्थिक तर्क और उपकरणों को लागू किए बिना भी व्यवसाय संबंधी निर्णय सदैव ही तर्क संगत और वास्तविक होते हैं और प्रतिउत्पादक नहीं होते हैं। बताओ स्टूडेंट्स क्या आंसर रहेगा आपका, क्या आंसर रहेगा?
कौन सी स्टेटमेंट आपकी ठीक है और कौन सी स्टेटमेंट आपकी गलत है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। बताओ स्टूडेंट्स फटाफट। जागृत श्रीवास्तव गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। सौरभ मिश्रा कह रहे हैं थर्ड, मोहित सिंगला कह रहे हैं ए, उमा भारती कह रही हैं इलेवेंथ का two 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 two, second second, यानी कि दोनों कथन गलत हैं। ओके लेट्स सी किसका आंसर सही है। Let's see whose answer is right. Answer third, first सही है जबकि सेकंड गलत है। फर्स्ट हमारा सही है, सेकंड गलत है। सेकंड गलत है क्यों? क्योंकि इसमें आपने लिख दिया ऑलवेज, ऑलवेज, सिर्फ और सिर्फ ऑलवेज, क्योंकि आपने इसमें क्या लिख दिया कि ऑलवेज। अगर इसमें ये वर्ड ऑलवेज नहीं होता तो हमारी स्टेटमेंट सेकंड भी ठीक होती। क्या समझ नहीं आया? अभी दोबारा बताती हूँ कि इसमें क्या कहा गया, व्यवसाय संबंधी जो निर्णय करते हैं, यानी कि जो बिजनेस से रिलेटेड जो डिसीजंस लेते हैं हमारे, वो क्या है, वास्तविक जगत की जो जटिल लेकिन अस्त व्यस्त व्यवसाय दशाओं में से निपटते हैं। बिल्कुल जो भी हमारे बिजनेस में जो कंडीशन चल रही होती है उन सबको वो लेके चलते हैं और अपने गंतव्य के लिए रास्ता निकालते हैं, और जो उन्होंने अपना लक्ष्य निर्धारित कर रखा है, यानी कि जो उन्होंने स्वयं के लिए अपना लक्ष्य निर्धारित किया है उसे प्राप्त करते हैं। बिल्कुल सही है ये कथन आपका। इसमें कहा गया है कि विश्लेषण के आर्थिक तर्क और उपकरणों को लागू किए बिना भी, कि विश्लेषण के जो आर्थिक तर्क जो लॉजिक हैं और जो उपकरण है उनको लागू किए बिना भी व्यवसाय संबंधी निर्णय सदैव ही तर्क संगत और वास्तविक होते और प्रतिउत्पादक नहीं होते। तो ये सिचुएशन आपकी गलत है। क्या कहा गया, even without application of economic logic and tools of analysis, कि हम इसमें आपसे पूछ, इसमें कहा गया कि without application of economic logic, कि बिना कोई लॉजिक लगाए और बिना कोई एनालिसिस कराए जो हमारे बिजनेस डिसीजंस है वो हमेशा ही क्या होते हैं, रैशनल होते हैं और रियल होते हैं और काउंटर प्रोडक्टिव नहीं होते। तो ऐसा नहीं है, हमें हर बिजनेस डिसीजन के लिए क्या करना पड़ता है, लॉजिक भी लगाना पड़ता है, उसको एनालाइज भी करना पड़ता है। तो सेकंड स्टेटमेंट इसलिए आपकी गलत हो जाती है, सेकंड स्टेटमेंट इसलिए आपकी क्या है, गलत हो जाती है, और फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following statement is true, कि इनमें से हमारी कौन सी स्टेटमेंट सही है, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। पहली स्टेटमेंट है आपकी pure profit is the return in excess of opportunity cost. Pure profit is the return in excess of opportunity cost. शुद्ध लाभ अवसर लागत से अधिक के प्रत्यय है। सेकंड है accounting profit is the excess of total revenue over and above the explicit and implicit cost. लेखा लाभ स्पष्ट तथा अंतर्निहित लागतों के ऊपर कुल आगम का अधिक्य है। थर्ड है आपका profit maximisation is the sole objective of the modern firm, कि जो हमारी मॉडर्न फर्म है उनका सिर्फ एकमात्र ही ऑब्जेक्टिव और वो क्या है, लाभ को अधिकतम करना। लास्ट है आपका profit is maximum when the difference between marginal revenue and marginal cost, कि जब हमारा सीमांत आगम और सीमांत लागत के बीच अधिकतम अंतर होने पर ही लाभ अधिकतम होता है। तो ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया कि कौन सी इनमें से सही है, तो सही है आपकी फर्स्ट, सेकंड आपकी गलत है। अकाउंटिंग प्रॉफिट टोटल रेवेन्यू के ओवर एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट, इम्प्लिसिट कॉस्ट को हम उसमें नहीं लेके चलते, सिर्फ और सिर्फ एक्सप्लिसिट कॉस्ट को लेके चलते हैं हम अकाउंटिंग प्रॉफिट को जब कैलकुलेट करते हैं। और मॉडर्न फर्म्स का सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं है, बल्कि कस्टमर को सेटिस्फाई करना भी क्या है, उनका मेन ऑब्जेक्टिव है, कस्टमर को सेटिस्फाई करना। और प्रॉफिट हमारा मैक्सिमम तब नहीं होता जब मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट से क्या हो, बल्कि एमसी अगर एम, एमआर को नीचे से काटती हुई जाए, नीचे से अगर काटती हुई जाए, वहां पर हमारा जो प्रॉफिट है वो मैक्सिमम होता है। तो सिर्फ और सिर्फ आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट ठीक है, बाकी तीनों स्टेटमेंट आपकी क्या है, गलत है। तो यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि ट्रू हमारी कौन सी है। जो प्योर प्रॉफिट है वो हमारा क्या होता है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट से ज़्यादा, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट से जो भी एक्सेस में होता है वो हमारा क्या कहलाता है, प्योर प्रॉफिट। वो हमारा क्या कहलाता है, pure profit. Next question, which one of the following is not the assumption on which the theory of consumer behavior is based on the cardinal utility approach? जो हमारी इकोनॉमिक्स में कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच आती है उसकी इनमें से कौन सी अजम्पशन नहीं है। कार्डिनल सब बेसिकली आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि जो आपकी कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच है उसकी अजम्पशन नहीं है, ये हमसे पूछा गया है। रैशनैलिटी बिल्कुल होती है कि हम ये मान के चलते हैं कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच में कि जितने भी हमारे कस्टमर है वो सारे के सारे क्या होते हैं, रैशनल होते हैं। Constant marginal utility from successive unit, जी नहीं, जो हमारी मार्जिनल यूटिलिटी हर सक्सेसिव यूनिट के लिए, यानी कि हर सक्सेसिव, यानी कि जो भी हम एक यूनिट के बाद दूसरे यूनिट को कंज्यूम करते हैं तो वहाँ पर हमारी जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो क्या हो जाती है, डिक्लाइन होती जाती है। यानी कि जैसे जैसे आप, जैसे आपने पहले एक यूनिट ली, फिर दो ली, फिर तीन ली, फिर चार ली, तो इससे आपको क्या है ज़्यादा यूटिलिटी मिलेगी, फिर आपको क्या है ये कम होनी शुरू हो जाती है। यानी कि जैसे जैसे आप यूनिट्स को बढ़ाओगे वैसे वैसे आपकी जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो क्या होती चली जाती है आपकी डिक्लाइन, वो क्या होगी आपकी decline. Constant margin utility of money बिल्कुल सही है, यूटिलिटी को हम मेजर कर सकते हैं, ये भी इसकी एक अजम्पशन है। तो जो इसकी सेकंड अजम्पशन है वो गलत बताई गई है, तो <clears throat> थर्ड, अ, इसका आंसर रहेगा आपका second, second is your correct answer. Next question है हमारा पॉइंट प्राइस इलास्टिसिटी, बिल्कुल सही answer. Point price elasticity of demand in terms of marginal and average revenue can be measured with the following formula. कि जो पॉइंट प्राइस इलास्टिसिटी है उसको हम इस फॉर्मूले से मेजर करते हैं, बिल्कुल सही है ये बात। A R upon A R minus M R से हम क्या करते हैं, पॉइंट प्राइस इलास्टिसिटी को मेजर करते हैं। स्टेटमेंट टू में क्या कहा गया है, the point price elasticity of demand is the product of slope of demand function and the ratio between corresponding price and quantity. बिल्कुल जो पॉइंट प्राइस इलास्टिसिटी है डिमांड की वो क्या है, प्रोडक्ट है किसका, स्लोप ऑफ डिमांड फंक्शन और ratio between the corresponding price and quantity. बताओ स्टेटमेंट फर्स्ट तो ठीक है, स्टेटमेंट सेकंड ठीक है या गलत है, बताओ स्टूडेंट्स फटाफट कमेंट करके बताओ कौन सा आंसर आपका सही है। तो आंसर है आपका, आंसर है आपका आंसर वन, कि दोनों की दोनों जो स्टेटमेंट है वो आपकी क्या है, सही है, दोनों स्टेटमेंट आपकी क्या है, सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which one of the following is not the basic property of indifference curve. Basic property नहीं है इंडिफरेंस कर्व की, बेसिक प्रॉपर्टी नहीं है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। नेगेटिव स्लोप होता है, बिल्कुल सही है। Indifference curve of two imperfect substitutes are concave to a point of origin, concave नहीं होता है, क्या होता है ये, कन्वेक्स टू दी ओरिजिन, क्या होता है ये, कन्वेक्स टू दी ओरिजिन, तो ये आपकी प्रॉपर्टी नहीं है। Indifference curve don't intersect nor are they tangent to one another and upper indifference curve indicate a higher level of satisfaction, बिल्कुल सही है ये। तो फिफ्टींथ का आपका आंसर रहेगा। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल मैसेज शो हो रहे हैं आपके।
तो आंसर टू। नेक्स्ट है आपका the scale of measurement which has no order, no distance and unique origin is known as which. बिल्कुल सही, सूरज गुप्ता, उमा भारती, मोहित सिंगला, आफरीन, सभी का बिल्कुल सही आंसर आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the scale of measurement which has no order, distance and unique origin is known as which one of the following. उसे हम क्या कहेंगे, क्या कहेंगे? Nominal scale, ordinal scale, interval scale और रेशो स्केल। गणना का पैमाना जिसमें न क्रम हो, न दूरी हो, न एकमात्र उद्गम हो, तो उसे निम्न में से किसके द्वारा जाना जाता है? नाम मात्र पैमाना, क्रम सूचक, अंतराल और अनुपात। बताओ स्टूडेंट्स, हरी अब फटाफट बताओ क्या आंसर रहेगा इसका। तो ऐसा स्केल जिसमें ना कोई ऑर्डर हो, ना कोई डिस्टेंस हो, ना ही कोई यूनिक ओरिजिन हो, उसे हम कहते हैं नॉमिनल स्केल। उसे हम कहते हैं नॉमिनल स्केल, नाम मात्र, उसे हम कहेंगे नाम मात्र पैमाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the formula to determine the number of classes, number of classes given by Sturge rule. Sturge rule के थ्रू हम क्या कैलकुलेट करते हैं? नंबर ऑफ क्लासेस। क्या कैलकुलेट करते हैं? नंबर ऑफ क्लासेस। किसके रूल के थ्रू? स्टर्ज रूल। या फिर आप ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि नंबर ऑफ क्लासेस कैलकुलेट करने का जो रूल है वो किसने दिया था? स्टर्ज ने दिया था। या फिर ये भी है कि स्टर्ज रूल के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ क्लासेस इनमें से किस फॉर्मूले के थ्रू हम क्या करते हैं, उसको चेकआउट करते हैं। तो बताओ स्टूडेंट्स इसमें से क्या आंसर रहेगा? K equal to one plus three point three two two into log of n, K equal to log of n into one point three two two, third option है one plus three point three two two divide by log of n, और लास्ट है k equal to three point three two two divide by log of n plus one, जहां पर k का मतलब है नंबर ऑफ क्लासेस, एन का मतलब है टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन और log of n logarithm of total number of observations. Hindi medium students के लिए आफरीन का आ रहा है सेवनटीन का थर्ड, मोहित का भी कह रहे हैं, आफ, आफरीन भी कह रही है सेवनटीन का third, Suraj Gupta seventeen third, Uma Bharti seventeen third. एक बार और पढ़ लो students. Question number of classes, Sturge के नियम द्वारा वर्गों की संख्या निर्धारित करने का कौन सा फॉर्मूला है? तो आंसर रहेगा आपका आंसर वन, आंसर वन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which one of the following is not the characteristics of normal distribution? Normal distribution का हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया कि इनमें से कौन सी हमारी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सी सामान्य वितरण की विशेषताएं नहीं है, ये आपसे पूछा गया है। फर्स्ट है बेल शेप्ड एंड सिमेट्रिक, बिल्कुल नॉर्मल जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमारा क्या होता है, बेल शेप्ड होता है इस तरह से, ठीक है, और symmetric. Mean, median and mode of the distribution are equal, जो मीन, मीडियन और मोड है वो आपके क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। उसके बाद the total area under the curve for the normal probability distribution is one, ये पूरा एरिया हमारा क्या है, वन के इक्वल होता है, ये भी ठीक है। टोटल एरिया आपका वन होता है, ये भी जो हमारा है पूरा का पूरा वन होता है, इसमें इधर का पॉइंट फाइव और इधर का पॉइंट फाइव, ठीक है। उसके बाद फोर्थ है the two tail of the distribution in both the direction touch the horizontal axis, कि ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस को क्या करते हैं, टच करते हैं, ये आपकी ठीक नहीं है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है और ये भी ठीक है। ये हमारे जो ये एक्सिस हैं ये कभी भी जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के जो ये एक्सिस है हमेशा ये पैरेलल चलेंगे, ये कभी भी हमारे एक्स एक्सिस को या वाई एक्सिस को क्या है टच नहीं करते हैं, टच नहीं करते हैं। तो आपका आंसर रहेगा option fourth, fourth is your correct answer, fourth is your correct answer. Bell shape भी होता है, मीन मीडियन इक्वल भी होते हैं और दोनों के दोनों नो, जो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टोटल एरिया वो वन भी होता है, लेकिन ये कभी भी हॉरिजॉन्टल एक्सिस को टच नहीं करते हैं, हमेशा ये इसके पैरेलल ही चलेंगे, कभी भी एक दूसरे को ये टच नहीं करेंगे। सूरज गुप्ता का बिल्कुल आंसर सही आया है, एटीन का डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एजुकेशन की बुक। एजुकेशन एजुकेशन के लिए आपका जो आपने मास्टर डिग्री में आपने जो भी बुक्स पढ़ी हैं वही सारी बुक्स आपकी UGC NET के लिए सफिशिएंट है। आपने अपने एजुकेशन में अपनी एमएड करते हुए, अपनी बीएड करते हुए आप अपना सिलेबस देखो, ugc की नेट, ugc की साइट पर जाके आपका सिलेबस क्या है और सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी आपने बीएड और एमएड में जो भी बुक्स पढ़ी हैं पहले तो वहाँ से अपनी कॉन्सेप्ट को क्लियर करो। और आपको एमसीक्यूज़ करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं तो मार्केट में अरिहंत है और ट्रू मैन से रिलेटेड हमारी बहुत सी क्वेश्चन, अ, बुक्स आती हैं जिसमें आपका क्या है, अ, बु-, वो, आपका सारा का सारा जो मैटर है उसमें गिवन होता है। लेकिन उससे पहले आपको जो आपने अपनी बीएड में और अपनी एमएड में करते हुए आपने जो बुक्स पढ़ी हैं, पहले उन बुक्स से आप अपनी कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करो, पहले उन बुक से एक बार सारा गो थ्रू करो सारा सिलेबस। उसके बाद जो भी मार्केट में आप अरिहंत की या ट्रू मैन की कोई भी बुक लेते हो सेकंड पेपर के लिए, उनको बाद में पढ़ना। पहले आपने अपनी जो बीएड और एमएड करते हो जो अपनी बुक्स पढ़ी हैं उन बुक्स से अब एक बार उनको गो थ्रू करो। और फर्स्ट पेपर के लिए आपकी यहाँ पर क्लासेस चल रही हैं। UGC NET का पेपर वन के लिए बैच शुरू होने वाला है, तो पेपर वन को आप बैच जो है उसको ज्वाइन करो। कोड आपको ध्यान रखना है थ्री थ्री सेवन, ये मेरा कोड है। इस कोड को यूज़ करते हुए आपको बैच को परचेज करोगे तो आपको सेवेंटी सेवन परसेंट का क्या मिलेगा, डिस्काउंट मिलेगा। पेपर वन के लिए कंप्लीट बैच नाइन्थ अगस्त से शुरू होने वाला है guys. Hello students, hello everyone. Next question है जी आपका, A reasonably sized sample drawn randomly from large size population contains almost all the characteristics which exist in the population. कि पहले स्टेटमेंट में क्या कहा गया है, एक बड़े आकार के समग्र में से उचित आकार का निर्दर्श दैविक रूप से निकाला जाए तो उसमें समग्र में उपस्थित सभी विशेषताओं का समावेश होता है। ये आपकी पहली स्टेटमेंट में कहा गया है। रीजन क्या है इसका, The theory of sampling is based on the two important laws of statistics, that is law of statistical regularity and law of inertia of large number. Inertia of large number. निर्दर्शन का सिद्धांत सांख्यिकी के दो महत्वपूर्ण नियमों पर आधारित है। पहला सांख्यिकी नियमितता का नियम और एवं बृहत संख्याओं का जड़ता का नियम। Thank you so much, thank you so much students. सही पढ़ाती हूँ तो प्लीज़ UGC NET का जो कंप्लीट बैच हमारा शुरू होने वाला है उसको ज्वाइन करो। और अर्ली बर्ड्स के लिए बिल्कुल नाइन्थ अगस्त से ये हमारा जो बैच है वो स्टार्ट होने वाला है। ये कोड आपके सामने लिखा है थ्री थ्री सेवन, ये मेरा कोड है। इस कोड को यूज़ करते हुए आप उस, अ, बैच को है क्या है परचेज करो तो आपको सेवेंटी सेवन परसेंट का ह्यूज डिस्काउंट मिलेगा। तो बताओ स्टूडेंट्स क्या आंसर रहेगा इसका, कौन सी स्टेटमेंट हमारी सही है और कौन सी स्टेटमेंट हमारी गलत है, और क्या वो आपको कर रही हैं या नहीं कर रही, फुल्ली एक्सप्लेन कर रही है या नहीं कर रही। बताओ स्टूडेंट्स फटाफट क्या आंसर रहेगा आपका। मोहित सिंगला, सूरज गुप्ता, आफरीन, उमा, बताओ स्टूडेंट्स फटाफट क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। असर्शन और रीजन आपको दिए गए हैं।
क्या हुआ स्टूडेंट्स, आवाज़ नहीं आ रही मेरी? सुन रहे हो? आवाज़ आ रही है मेरी? कहाँ गए आप सब, आंसर क्यों नहीं कर रहे फटाफट? मोहित सिंगला कह रहे हैं A, okay, both are correct and R is the complete. Suraj Gupta A कह रहे हैं, उमा भारती भी ए कह रही हैं, आशीष श्रीवास्तव भी ए कह रहे हैं। लेट्स सी किसका आंसर सही है। बिल्कुल सही, सभी स्टूडेंट्स का बिल्कुल सही है। फिर से एक्सप्लेन करूं, ठीक है जी। इसमें क्या है, आपकी जो प्रोबेबिलिटी, जो आपकी क्या है एडवांस स्टेटिस्टिक्स है, एडवांस स्टेटिस्टिक्स में आपका कहा गया है, एडवांस स्टेटिस्टिक्स में जो आपकी क्या है फर्स्ट चैप्टर है जो आपका, उसके रिगार्डिंग ये आपसे पूछा गया है कि a reasonably sized sample drawn randomly from large size population, की एक जो बहुत ज़्यादा बड़ी पॉपुलेशन, अगर हम उसमें से क्या करते हैं एक सैंपल निकालते हैं तो उस सैंपल में almost all the characteristic which exist in the population. क्या कहा गया आपकी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है उस फर्स्ट स्टेटमेंट में कहा गया कि अगर आप किसी पॉपुलेशन में, एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन में से अगर एक रीजनेबल साइज का क्या है सैंपल निकालते हो, क्या करते हो, एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है और उसमें से एक रीजनेबल साइज का क्या करते हो सैंपल निकालते हो, तो उस सैंपल में उस पॉपुलेशन की सारी की सारी क्या होंगी करेक्टरिस्टिक्स, ऑलमोस्ट सारी करेक्टरिस्टिक्स होंगी। डेफिनेट होता है कि जो भी हम सैंपल लेते हैं पॉपुलेशन में वो सैंपल हमारी पूरी पॉपुलेशन को ही रिफ्लेक्ट करता है। जो आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट है वो तो बिल्कुल सही है। तो रीजन में क्या कहा गया है कि थ्योरी ऑफ सैंपलिंग किसके ऊपर बेस्ड है, टू इंपॉर्टेंट लॉज के ऊपर बेस्ड है। और वो लॉ कौन से हैं, law of statistical regularity and law of interior of large number. कि जो हमारी थ्योरी ऑफ सैंपलिंग है दो रूल्स के ऊपर बेस्ड है, वो हमारा दो ऊपर दो लॉज के ऊपर बेस्ड है। और वो दो लॉ कौन से है, law of statistical regularity and law of interior of large number. तो ये भी आपकी बिल्कुल सही है। और ये इसको क्या कर रहा है, एक्सप्लेन कर रहा है। कैसे एक्सप्लेन कर रहा है, क्योंकि उसमें तो हमारी क्या बात की गई है कि जो सैंपल हम निकालते हैं वो सैंपल हमारा पॉपुलेशन, जिस भी पॉपुलेशन में से हम निकाल लेंगे उस पॉपुलेशन की सारी की सारी करेक्टरिस्टिक्स को बताता है। बिल्कुल ठीक। तो यही हमारी क्या है सैम्पलिंग थ्योरी है। सैम्पलिंग थ्योरी क्या कहती है कि अगर हम कोई सैंपल किसी पॉपुलेशन में से निकाल लेंगे तो वो सैंपल हमारी उस पॉपुलेशन को ही क्या करेगा, रिप्रेजेंट करता है। तो बिल्कुल इसको करेक्ट एक्सप्लेनेशन है पे ही है और दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी ठीक हैं। जी हाँ बिल्कुल, मेरा नेट क्वालिफाइड हूँ मैं, पीएचडी भी मेरी कंप्लीट है, सेवन टाइम्स मेरा नेट क्वालिफाइड है, ugc NET के टाइम का भी मेरा नेट क्वालिफाइड है, सीबीएसई के टाइम का भी नेट क्वालिफाइड और एनटीए के टाइम का भी मेरा नेट क्वालिफाइड है। सेवन टाइम्स मैंने नेट को क्वालिफाई किया है, पीएचडी भी मेरी ऑलमोस्ट कंप्लीट है।
फाइव इयर्स का मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस है कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में टीच करने का। तो गाइज ये था आपका नाइनटीन क्वेश्चन, आंसर था आपका फर्स्ट। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्टेटमेंट वन। स्टेटमेंट वन में क्या कहा गया, if the alternative hypothesis is as, अगर आपकी अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस इस तरह से है कि mu is not equal to mu zero, a researcher require two tail test in hypothesis testing. कि अगर आपकी जो अल्टरनेटिव कि अगर आपकी जो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस है वो क्या है आपकी mu is not equal to mu zero है, तो रिसर्चर को टू टेल टेस्ट लगाना चाहिए। ये आपके स्टेटमेंट वन में कहा गया है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट में आपका कहा गया है the mean of sampling distribution of mean is not equal to the parameter value of mean, कि माध्य के निर्दर्शन वितरण का माध्य माध्य के प्राचलिक मूल्य के बराबर नहीं होता है, वो आपका उसके इक्वल नहीं होता है। तो हमसे ये क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही है और कौन सी स्टेटमेंट आपकी गलत है। बताओ स्टूडेंट्स, फटाफट आंसर करके बताओ कि कौन सी स्टेटमेंट की अगर आपकी अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस क्या है mu is not equal to mu zero है, तो क्या रिसर्चर को टू टेल टेस्ट लगाना चाहिए। और सेकंड है कि जो मीन है सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मीन का, वो हमारे पैरामीटर वैल्यू ऑफ मीन के इक्वल नहीं होता है। बताओ स्टूडेंट्स, दोनों स्टेटमेंट सही है, दोनों स्टेटमेंट गलत है, या एक ठीक है एक गलत है? फटाफट आंसर करके बताओ। Hurry up students, hurry up, hurry up, hurry up. जी मैं ग्रेट नहीं हूँ, ग्रेट हो आप सब स्टूडेंट्स जिनकी वजह से आज हम हैं, क्योंकि अगर आप नहीं होगे तो हम किसे पढ़ाएंगे। आप जैसे स्टूडेंट्स हैं तभी हम हैं। हमारे होने की रीज़न तुम सब हो, क्योंकि आप सभी स्टूडेंट्स होंगे जिन्हें हम पढ़ाएंगे तभी हमारी टीचिंग में और ज़्यादा निखार आएगा और ज़्यादा हम अच्छे से पढ़ा पाएंगे। आप लोग जितने ज़्यादा डाउट लोगे उतना ज़्यादा हमारी जो टीचिंग है वो और निखर के आएगी। तो थैंक्स टू ऑल सब, आप सब ग्रेट हो। उमा भारती का आंसर आया है फर्स्ट। बाकी स्टूडेंट्स, आफरीन कह रही हैं थर्ड, मोहित सिंगला कह रहे हैं सेकंड, मोहित कह रहे हैं दोनों स्टेटमेंट गलत है, आफरीन कह रही हैं कि फर्स्ट ठीक है सेकंड गलत है। लेट्स सी, सभी स्टूडेंट्स का अलग अलग आंसर है, देखते हैं किसका सही है और किसका गलत है। आफरीन बिल्कुल सही आंसर, वेल डन आफरीन, बहुत बढ़िया, आपका आंसर बिल्कुल सही है। स्टेटमेंट फर्स्ट है वो बिल्कुल ठीक है। जब हमारी क्या हो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस ये हो तो एक रिसर्चर को टू टेल टेस्ट लगाना चाहिए, लेकिन ये जो है वो हमारी क्या है गलत है कि जो मीन हो है हमारा सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मीन का वो पैरामेट्रिक वैल्यू ऑफ मीन के इक्वल नहीं होता है।
वो हमारा उसके इक्वल नहीं होता है। तो answer third is your correct answer. बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fundamentals of top management, middle management, essence of management and principle and practice of management. ये ऑथर के नाम गिवन है, कौन से ऑथर ने कौन सी बुक दी थी ये आपको मैच करना है। फटाफट बताइए कौन से ऑथर की कौन सी बुक थी। कोई बात नहीं मोहित, कोई बात नहीं, रोने की जरूरत नहीं है, कभी कभी ऐसा हो जाता है। और यहाँ तो आप चाहे जितने मर्जी गलत करो, यहाँ पर तो हम हैं आपको सही करने के लिए, तो घबराने की या रोने की ज़रूरत नहीं है। अगर कभी सही है तो कभी गलत भी होंगे और कभी गलत है तो सही भी होंगे। गलत होके अगर सही होते तो वो चीज़ ज़्यादा बेटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ध्यान करो फटाफट स्टूडेंट्स, फटाफट। आफरीन, मोहित, आशी, सूरज, उमा भारती, फटाफट बताओ क्या आंसर रहेगा। सूरज कह रहे हैं ट्वेंटी फर्स्ट का ए, लेट्स सी, ए का कह रहे हैं ये। आफरीन भी कह रही है इक्कीस का फर्स्ट। बाकी स्टूडेंट्स फटाफट कमेंट करो, देखते हैं किसका आंसर सही है। आंसर है जी आपका आंसर फर्स्ट, बिल्कुल सही। आफरीन का आंसर सही है, सूरज गुप्ता का भी आंसर सही है, आशी का भी आंसर सही है, उमा भारती का भी आंसर सही है। सभी स्टूडेंट्स का बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर है सभी स्टूडेंट्स का। Well done guys, well done, बहुत बढ़िया। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, management is just a creature of the economy, is a creator as well. कि मैनेजमेंट क्या है, प्रबंधन अर्थव्यवस्था का सृजन मात्र नहीं है बल्कि यह सृजन करता भी है। कथन सेकंड में आपका कहा गया है वह जो प्रबंध कर सकता है सब कुछ प्रबंध कर सकता है। He who can manage can manage anything. तो हमसे यही पूछा गया कि कौन सी स्टेटमेंट आपकी ठीक है, कौन सी स्टेटमेंट आपकी गलत है। Management is not just a creature of the economy, it is a creator as well. कि मैनेजमेंट क्या है, क्रिएटर भी है और प्रबंधन अर्थव्यवस्था का सृजन मात्र नहीं है बल्कि सृजन करता भी है। और सेकंड स्टेटमेंट में कहा गया he who can manage can manage anything, वह जो प्रबंध कर सकता है सब कुछ प्रबंध कर सकता है। कौन सी स्टेटमेंट सही है, कौन सी स्टेटमेंट आपकी गलत है, ये क्वेश्चन में पूछा गया और बिल्कुल इसका आंसर आपका रहेगा। बताओ स्टूडेंट्स फटाफट। आफरीन कह रही है फोर्थ कि दोनों स्टेटमेंट सही हैं। बाकी स्टूडेंट्स फटाफट कमेंट करके बताओ।
आज आफरीन के सबसे पहले आंसर आ रहे हैं। सूरज गुप्ता भी फोर्थ कह रहे हैं, आफरीन का भी उमा भारती सेकंड कह रही हैं। सेकंड सेकंड यानी कि सेकंड करेक्ट है, फर्स्ट गलत है। ओके, देखते हैं जी किसका सही है, उमा भारती सही है या बाकी स्टूडेंट सही है। फोर्थ, दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है उमा जी, दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जो मैनेजमेंट है वो सिर्फ इकॉनमी का क्रिएचर ही नहीं बल्कि क्रिएटर भी है, और एक पर्सन जो मैनेज कर सकता है वो सब कुछ कर सकता है। तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Due to these experiments, time, motion and fatigue studies, a factory does not remain a factory, it is converted into a laboratory. कि इन प्रयोगों, समय गति और थकान अध्ययन के कारण कोई कारखाना कारखाना नहीं रह जाता बल्कि एक प्रयोगशाला में बदल जाता है। ये आपका फर्स्ट स्टेटमेंट में कहा गया है। इसका रीजन क्या कहा गया है? मैनेजमेंट सक्सीड्स और fails as human relation in business are intelligent और अनइंटेलिजेंटली हैंडल्ड। कि व्यवसाय में कितनी बुद्धिमानी और कितनी या बुद्धिहीनता से मानव संबंधों से निपटा जाता है, प्रबंधन उसी पर सफल या विफल होता है। देखो जी, ये इसको एक्सप्लेन तो कर नहीं रहा, साफ सी बात है। इसमें किसी और चीज़ के बारे में, इसमें मैनेजमेंट के बारे में बात कही गई है और इसमें कहा गया कि एक फैक्ट्री फैक्ट्री नहीं होती बल्कि क्या बन जाती है, लेबोरेटरी बन जाती है। और इसमें कहा गया है कि एक जो मैनेजमेंट है, हम बिजनेस के अंदर ह्यूमन रिलेशन को किस तरीके से हैंडल करते हैं, हमारी सारी जो मैनेजमेंट है, हमारा सारा जो बिजनेस है वो सारा का सारा इसी के ऊपर डिपेंड करता है कि हम कितनी अच्छे से, कितनी बुद्धिमानी या कितनी बुद्धिहीनता से क्या करते हैं, बिजनेस को हैंडल करते हैं। बताओ स्टूडेंट्स क्या आंसर रहेगा इसका? तो इसका आपका आंसर रहेगा second. Both are correct but R is not the right explanation of A. कि दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी सी ठीक है, लेकिन ये इसको एक्सप्लेन नहीं कर रही है। वो मैंने आपको पहले बता दिया क्योंकि इसमें तो मैनेजमेंट के बारे में बात की गई और इसमें फैक्ट्री और लेबोरेटरी के बारे में बात की गई है, दोनों अलग अलग बात कर रहे हैं। तो दोनों स्टेटमेंट तो ठीक है लेकिन ये इसको एक्सप्लेन नहीं कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following is not associated with the theories of motivation. Theories of motivation से रिलेटेड नहीं है। देखो मैस्लो ने भी थ्योरी दी हुई है, फ्रेडरिक हर्जबर्ग ने भी थ्योरी दी हुई है, पी एफ ड्रकर की भी थ्योरी है, सिर्फ क्रिस एग्रिस है ये आपकी मोटिवेशन की थ्योरी से रिलेटेड नहीं है। नेक्स्ट है, as per the Herzberg's hygiene theory of motivation which among the following is not a motivational factor. की हर्जबर्ग की हाइजीन थ्योरी के अकॉर्डिंग इनमें से कौन सा आपका मोटिवेशनल फैक्टर नहीं है। रिकॉग्निशन, पहचान देना, बिल्कुल आप इससे क्या होते हो, मोटिवेट होते हो। हाइजीन की, हर्जबर्ग की हाइजीन थ्योरी है। रिकॉग्निशन एक मोटिवेशनल फैक्टर है, अगर आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी तो भी आप मोटिवेट होगे। अचीवमेंट्स भी और वर्किंग कंडीशंस, वर्किंग कंडीशन क्या है आपकी, नहीं है।
तो इसका आंसर होगा आपका पीएफ ड्रकर और इसका आंसर रहेगा आपका आंसर टू वर्किंग कंडीशंस। क्या रहेगी? Working conditions. नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, when Walt Disney World's Magic Kingdom lets consumer visit a fairy kingdom, a pirate ship or a haunted house, then what is a marketed in this example? कि जब Walt Disney World's Magic Kingdom उपभोक्ता को एक परिलोक, एक लुटेरा जहाज, एक भूत घर को भ्रमण कराता है, तो इस उदाहरण में किसका विपणन किया गया है? सर्विसेज का, इवेंट्स का, एक्सपीरियंसेस का या आइडियाज़ का? तो इसमें एक्सपीरियंस में जो आपका एग्जाम्पल है ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? आपके एक्सपीरियंस का। किसका एग्जाम्पल है ये? आपके एक्सपीरियंस का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है जी आपका, Which one of the following statement is true according to VALS framework of psychographic segmentation? जो हमारा साइकोग्राफिक सेगमेंटेशन होता है उस साइकोग्राफिक सेगमेंटेशन में जो हमारा VALS फ्रेमवर्क है उसके अकॉर्डिंग इनमें से कौन सा हमारा ठीक है, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। मनोवृत्ति परक विभेदीकरण के वाल्स ढांचे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सही है? बिल्कुल सही आंसर, बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है स्टूडेंट्स आप सभी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the consumer who are primarily motivated by ideals are guided by knowledge and principles की मुख्यतः विचारों से अभिप्रेरित होने वाले उपभोक्ता ज्ञान और सिद्धांत से निर्देशित होते हैं। The consumers who are motivated by achievement look for knowledge and principles की उपलब्धि से अभिप्रेरित होने वाले उपभोक्ता ज्ञान और सिद्धांत की खोज करते हैं। थर्ड ऑप्शन है, consumers who are motivated by self expression don't desire social और physical activity variety and risk कि आत्म अभिव्यक्ति से अभिप्रेरित होने वाले उपभोक्ता सामाजिक या शारीरिक कार्यशाला विविधता या जोखिम नहीं चाहते हैं। और लास्ट है आपका, the consumers who are motivated by achievement desire social and physical activity variety and risk उपलब्धि से अभिप्रेरित होने वाले उपभोक्ता सामाजिक या शारीरिक कार्यकलाप विविधता और जोखिम चाहते हैं। तो बताओ स्टूडेंट्स इनमें से कौन सा आपका आंसर सही है और कौन सा आंसर आपका गलत है? फटाफट स्टूडेंट्स हरी अप, क्या आंसर आपका सही है? VALS framework of psychographic segmentation, मनोवृत्ति परक विभेदीकरण की जो VALS ढांचा है उनमें से कौन सा कथन आपका सही है, इनमें से कौन सा कथन आपका सही है? बताओ स्टूडेंट्स फटाफट फटाफट हरी अप, क्या आंसर आपका रहेगा?
सूरज गुप्ता कह रहे हैं फर्स्ट, उमा भारती कह रही हैं third. So let's see Suraj सही है या उमा भारती। आशीष श्रीवास्तव कह रहे हैं फर्स्ट, मोहित सिंगला कह रहे हैं first. So let's see what is the right answer. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही आंसर है सभी स्टूडेंट्स का, बिल्कुल सही। The consumers who are primarily motivated by ideals are guided by knowledge and principles, are guided by knowledge and principles, बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका असर्शन और रीजनिंग का, इसमें आपका गया है a transformational appeal of communication elaborates on a non product related benefit और इमेज। कि संचार की रूपांतरणीय अपीलें गैर उत्पाद संबंधित लाभ या छवि की व्याख्या करती है। संचार की रूपांतरण अपीलें, transformational appeal of communication elaborates on a non product related benefit and image. Reason क्या दिया गया है? Transformational appeals often don't attempt to stir up emotions that will motivate purchase. कि रूपांतरण अपीलें बहुधा खरीद को अभिप्रेरित करने वाले मनोभावों को उत्तेजित, उत्तेजित करने का प्रयास नहीं करती हैं। कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही है या कौन सी स्टेटमेंट आपकी गलत है, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका आंसर रहेगा स्टूडेंट्स आपका ऑप्शन सेकंड, कि ए आपका सही है लेकिन आर आपकी क्या है, गलत। कि जो ट्रांसफॉर्मेशनल अपील है वो कम्युनिकेशन की नॉन प्रोडक्ट रिलेटेड बेनिफिट और इमेज को दिखाती है। Answer second, answer second. Next question है आपका select the correct sequence of hierarchy of effects model related to marketing communication. Marketing communication, विपणन संचार से संबंधित प्रभाव के पदानुक्रम मॉडल के लिए सही क्रम का चयन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका हायरार्की मॉडल बताना है, हायरार्की ऑफ इफेक्ट मॉडल, क्या आपका क्या हायरार्की रहेगी, बताओ स्टूडेंट्स फटाफट, बताओ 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 फटाफट, क्या आंसर रहेगा आपका। Correct sequence of hierarchy of effect model, correct sequence of hierarchy of effect model. Hurry up students, बस last question, second last question है, फटाफट बताओ क्या आंसर रहेगा आपका। सूरज गुप्ता कह रहे हैं सेकंड, आफरीन कह रही हैं फर्स्ट।
Hurry up guys, hurry up. Uma Bharti कह रही हैं सेकंड। सभी स्टूडेंट्स का अलग अलग आंसर आ रहा है ऐसे हो। Let's see what is the right answer. Right answer है आपका फर्स्ट। सबसे पहली होती है आपकी अवेयरनेस, अवेयरनेस के बाद नॉलेज, नॉलेज के बाद फिर आप क्या करोगे, उसको लाइक करते हो, फिर प्रेफरेंस, फिर कन्विक्शन और फिर परचेज। सबसे पहले आपको क्या होना चाहिए, अवेयर होना चाहिए। अवेयर के बाद फिर आपको उसके बारे में नॉलेज, नॉलेज के बाद आप उसको क्या करोगे, लाइक, कि आप उसको पसंद करने लगते हो, फिर आप उसको प्रेफरेंस दोगे, प्रेफरेंस के बाद फिर आपकी कन्विक्शन बनेगी कि हाँ आपको वही प्रोडक्ट लेना, और फिर आप उसको डेफिनेटली क्या करोगे, परचेज करोगे। तो first option is your correct answer. Last question है स्टूडेंट्स, लास्ट आज के हमारे सेशन का last question. Basic product, expected product, augmented product और पोटेंशियल प्रोडक्ट। बताओ, लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है, लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मैच करना है, फटाफट बताओ। बेसिक प्रोडक्ट क्या है बताओ स्टूडेंट्स, बताओ फटाफट बताओ क्या आंसर रहेगा इसका। कहाँ गायब हो जाते हो आप सब, बड़ा टाइम लगा रहे हो आज आंसर करने में। Basic product, expected product, augmented product और पोटेंशियल प्रोडक्ट। मोहित सिंगला का आंसर आ रहा है फोर्थ। बाकी स्टूडेंट्स लेट्स सी मोहित का आंसर सही है या नहीं। तो answer fourth is the correct answer, answer fourth is your correct answer. बिल्कुल सही, मोहित का बिल्कुल सही आंसर आया है। बेसिक प्रोडक्ट होता है आपका converting core benefits into product, कि जो आपके कोर बेनिफिट है वो आप किसमें कन्वर्ट करते हो, प्रोडक्ट में, ठीक है। बी का आपका रहेगा first, expected product, set of attributes and conditions buyer normally expect. कि एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट क्या होता है, वो प्रोडक्ट जिसमें, अ, जो बायर है वो नॉर्मली एक्सपेक्ट करता है कि ये ये हमारे उस प्रोडक्ट में ये चीज़ें, ये ये एट्रीब्यूट्स हमारे होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है आपका ऑगमेंटेड प्रोडक्ट। ऑगमेंटेड प्रोडक्ट का मतलब होता है एक्सीड कस्टमर एक्सपेक्टेशंस, कि जो कस्टमर एक्सपेक्ट करता है उससे ज़्यादा अगर उसको मिल जाए तो वो होता है आपका ऑगमेंटेड प्रोडक्ट। और पोटेंशियल प्रोडक्ट होता है आपका Possible augmentation and transformation the product might undergo in future, कि जो आपके जो पोटेंशियल यानी कि जो आप फ्यूचर में उसमें क्या कर सकते हो, कुछ भी चेंज कर सकते हो। 2:30 वाली क्लास, आज आपकी 2:30 वाली क्लास नहीं थी, आज आपकी 2:30 पे क्लास नहीं थी, आज सिर्फ एक ही क्लास थी और वो 4:30 पे थी, ये वाली क्लास जो हमारी ओवर हो गई है। तो स्टूडेंट्स जुड़ना ना भूलिएगा, सैटरडे को आप सभी स्टूडेंट्स के लिए टीचर्स अड्डा गिव अवे की अपॉर्चुनिटी लेकर आ रहा है, जिसमें आप सबको कुछ ना कुछ बेनिफिट होने वाला है, उससे हमें कोई बेनिफिट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को बेनिफिट रहेगा। तो सैटरडे को जुड़ना ना भूलिए टीचर्स अड्डा के यूट्यूब चैनल पर शनिवार सुबह 10 बजे हमसे जुड़े रहिएगा। Thank you so much guys.